अगर आपने अभी तक मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल भी मत भूलना मैं शोबिता और आज आग से बात करती हूँ कुछ उन लोगों के बारे में जिनकी हमारी जिन्दगी में एक बहुत खास जगा होती है जिनके बिना हमारा एक दिन भी गुजारा नहीं होता है वो ना हमारे ब्लाड रिलेशन होते हैं ना हमारे रेलेटर्स होते हैं ना हमारे वो होते हैं हमारे house colleagues हमारे house help जो हमारे day to day काम में हमारी help करते हैं और हमारे burden को कम करते हैं हमें उनका एक दिन की भी absence परदाश नहीं होती है हमें लगता है जैसे वो अमर फल खाके पैदा हुए हैं उनको कभी कुछ हो ही नहीं सकता और उनको तो रोज आना ही है वो तो कभी चुटी ले ही नहीं सकते चलिए आपको मिलाती हूँ अपनी अपनी house help से जो की 20 साल से मेरी help कर रही है मेरे हर काम में यह है बीना और यह 20 years से मेरे खर में आ रही है और मेरी हर चीज में मेरी help करती है और यह मेरी gossip partner भी है मेरी tea and coffee companion भी है और मेरी कभी-कभी advisor भी बन जाती है and I really value her advice sometimes और मेरे birthday पे और दिवाली पे सबसे पहला गिफ्ट बीना का होता है और जब मैं बिमार होती हो यह मेरी take care करती है जब घर चली जाती है मुझे बारबा फोन करती है पूछने के लिए दीदी दवाई खाली है दीदी ठीक हो आप और इसका यह कहना है बीना का यह कहना है कि दीदी रात के दो बज़े भी बुलाओगे तो मैं भाक्या होंगी अब मुझे पता यह आएगी जरूर तो इनके यह छोड़े जेस्चर्स जो होते हैं इनको हमारी लाइफ में बहुत इंपोर्टेनट जगह देते हैं तो मीना कुछ कहना है नहीं मी बस बहुत अख्या आठ हाउ तो हम भी उतना ही प्यार और उतनी ही Hazat देते हैं अगर हम उनको देंगे तो वो इन रिटर्न हमें भी उतना ही देंगे और ये भी हमारे पर डिपेंडंट होते हैं इत मींस we are interdependent क्योंकि अगर जितना हम करते हैं उतना वो भी हमारे लिए करेंगे उतना in return so जितनी जरुवत हमें इनकी है अब life में उतनी इनको भी हमारी है so we are equally dependent on each other so हमें इनका इज़त करनी चाहिए इनकी respect करनी चाहिए क्योंकि इनके बिना हमारा जो है रोस का रोस गुजारा होता है जो आजकल की busy life है आजकल की hectic life है सारे अपनी अपनी life में busy है fast moving world है तो इसमें हमें help की बहुत ज़रुवत होती है इसलिए तो बीना का तो यह है होनी पड़ती है कि मिन्स question जो होते हैं वो एक तीर तीरों की तरह से इसके बढ़ बचार होती है उनकी क्यों किस लिए कहां जाना है क्या important काम है तो यह सारी चीज़े तो एक तरफ पर जो लड़ाई भी होती है arguments भी होते है पर फिर उसके बाद बाद में बहुत short lived होती है इस सारी चीज़े और उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाता है तो एन में एक लाइन कहूंगी जो कि मेरा tribute होगा for all the house helps जो कि हमारी day to day life में इतनी help करते हैं हमारा burden कम करते हैं उनको मैं एक ही लाइन में कहना चाहूंगी जग रूठे सो रूठे पर तुम कभी ना रूठना Thank you, have a nice day and see you in my next vlog